ये हम सब जानते हैं कि वीडियो में टेक्स डालने से वीडियो की वेल्यू बहुत बढ़ जाती है किसी भी वीडियो में टाइटल, कैप्शन, स्क्रॉलिंग टेक्स आदी देकर आप एक्स्टा इंफॉर्मेशन दे सकते हैं विशेस करकुस तरह के वीडियो में जैसे कि जब आप कुछ सिखाने के वीडियो याने टूटोरियल बनाते हैं तो टेक्स बहुत उपयोगी साबित होता है और भी कई लाव हैं वीडियो में टेक्स के इस छोटे से वीडियो में मैं ऐसे लोगों की समस्य हल करने की कोशिश कर रहा हूँ जो YouTube आदी के लिए VSDC Free Video Editor से वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं लेकिन वो VSDC को इसलिए इस्तिमाल नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उनके कम्प्यूटर में VSDC में Hindi font ठीक से काम नहीं करते हैं या उन्हें Hindi में काम करने में कोई कठिनाई आती है एक बार तोर VSDC में Text के Tool और जो Free Video Editor हैं उनसे अच्छे हैं और इसमें Text का Control बहुत ज़्यादा है बस थोड़ा Practice की जरूरत होती है पहले VSDC में Text Menu और इसके Tool कैसे काम करते हैं संक्षिप में इस पर चर्चा कर लेते हैं टॉप में जो Menu बार होता है उसमें Editor एक बहुत महतुपून Menu आइटम है जब आप इसे क्लिक करते हैं तो Text से सम्मंदित सारे Tool खुल जाते हैं अगर आपके VSDC विंडो में यह नहीं खुल रहे हैं तो Text को क्लिक कर लीजिए इसमें सबसे पहले Text के रंग पिर उसके Background के रंग पिर उसकी Contour याने Outline के Tool है इसके बाद Font सेलेक्ट करने उसका Size और Formatting के बहुत सारे Tool है इसके बाद है Fox Bold और Fox Italics इससे Font को और भी बड़ा या टेड़ा कर सकते हैं इसके बाद के जो Tool हैं उनसे आप कुछ और Formatting कर सकते हैं अक्षरों और लाइनों के बीच की दूरी को घटा बढ़ा सकते हैं और Ant में Paragraph के Tool हैं जिनसे आप Text को Left, Right या Center में Align कर सकते हैं Paragraph को Indent कर सकते हैं वगरे वगरे जब आपको वीडियो में Text Add करना होता है तो आप Add Object या T के आइकॉन पर क्लिक करके Text Add कर सकते हैं आपको करसर को खींच कर एक Box बनाना होता है और जब आप इसके अंदर टाइप करते हैं तो जो Font उसका Size, Color आदी उपर Select किया होता है उस तरह का Text टाइप हो जाता है Text के उपर करसर ले जाकर आप उसे Select करके Text में मंचाई, Formatting बाद में भी कर सकते हैं Text Object पर क्लिक करके जो Box बना है उसे इदर उदर Move भी कर सकते हैं इसे छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं Align कर सकते हैं और जो Side में Properties Window हैं इसमें Values को बदल के भी आप कई बदलाव कर सकते हैं अगर आप VSDC में काम करते आ रहे हैं तो आपको पता होगा ही कि आप Text में कई Vicious Effect लगा सकते हैं साथ ही कई Effect जो वीडियो में लगाते हैं वो भी Text में लगाई जा सकते हैं यो तो हुई मोटे तोर पर Text के Menu और Tools की बात अब चलते हैं Hindi की Problem Solve करने हैं एक चोटा सा नवेदन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें इससे आपको तो जानकारी भरे वीडियो मिलेंगे ही मेरा भी उत्साह कायम रहेगा बहली Problem जो कुछ और Graphic Software में भी होती है वो यह है कि जब आप Windows में Hindi Phonetic या Hindi Language Tools चालो करते हैं और इन Software पर काम करते हैं तो फ्रीज हो जाते हैं अगर आपके साथ VSDC खोलने में भी ऐसा होता है तो आप सीधे VSDC में Hindi में टाइप नहीं करें और जब VSDC में काम करें तो Windows में Language Tools में English लगा लें Hindi Phonetic आदि को नहीं चालो करें मैंने VSDC की टीम को इसके बारे में बताया भी है कई बार उन से email में चर्चा हुई है लेकिन उनके पास इसका solution नहीं है उन्होंने ये भी बताया है कि ये issue Japanese और Chinese के साथ भी होता है और कई सारे Video Editor और Graphic Software में इस तरह की परिशानी आती है दूसरा किसी भी Video Editor में Hindi में टाइप करना उतना सरल नहीं है जितना की Word Processor जैसे की MS Word या Google Doc या फिर Google Input Tools Google Translate या इंटरनेट में ब्राउजर में Hindi Extension लगा के इन में टाइप करना हिन्दी में टाइप करने में आने वाली कटनाई का solution तो ये है कि इन में से किसी भी software में हिन्दी में टाइप करें और copy करके VSDC के text box में paste करना है तीसरा अगर paste किया हुआ text गड़बड दिख रहा है तो इसका मतलब आपने कोई English का font select किया है इसे बदल कर जो भी डेवनागरी का font है उसको लगा लें ऐसे चोथा हिंदी और अन्यभारती भाषाओं में जिनमें मात्राएं होती हैं और आदे अक्षर होते हैं उनकी एक और समस्या होती है कभी-कभी ये एक software बाद तो ठीक दिखते हैं दूसरे में अजीब तरह से दिखने लगते हैं अगर इसकी वज़ाए से आपको बहुत समस्या हो रही है तो दो तरीके इसको solve करने के हैं पहला ये हमेशा काम नहीं करता इस तरीके में आपको ऐसे font में काम करना है जिसका अपना rendering system होता है कृतिदेव एक ऐसा popular font है आपको इसे अपने computer में download कर लेना है या तो आप कृतिदेव में सीधे type करें और या फिर जो आप किसी भी Unicode font में Google Translate में और जगहों में type करते हैं उसको online कृतिदेव to Unicode converter जो आता है उसमें convert करके कृतिदेव में बदलने और फिर इसको कहीं भी paste करेंगे और अगर कृतिदेव installed होगा computer में तो फिर ये text अलग तरह से behave नहीं करेगा इस image को VSDC में import कर लें हाँ इस image में आप जो VSDC के text effects हैं वो नहीं लगा पाएंगे लेकिन इसमें video और image के जो भी effects हैं वो सब लग जाएंगे मैं अभी का उधारान आपको बताता हूँ मैं text लिखना चाह रहा हूं हिंदी में देखिए वो जो बन रहा है वो इस तरह का बन जा रहा है तो मैंने इसको एक image की तरह इस video में लगाया है आशा है आपको बिंदी टेक्स में typing से संबंदि जो समस्याएं हैं VSDC में आ रही हैं उनके समाधान मिल गए होंगे नमस्कार